आप इस संसार में सबसे ज़्यादा किसे प्रेम करते हैं? अपनी संतान को ना। संतान ना हो तो भी कष्ट का कारण होता है, और संतान हो और कष्ट में हो तो भी अपार कष्ट होता है। आज मैं आपको एक ऐसा व्रत बता रही हूँ जो आपकी संतान से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करने वाला है। ये व्रत है पुत्रदा एकादशी का। कल यानी 13 जनवरी 2022 को पुत्रदा एकादशी है। इस व्रत का बहुत महात्मा है। इस व्रत को करने से धन, संपत्ति, ऐश्वर्य ये सब तो प्राप्त होता ही है, पर साथ ही साथ अगर आपके कोई संतान नहीं है या संतान है और उसको कोई कष्ट है तो उसका भी निवारण होता है। जैसा कि मैंने आपको अपने पहले के वीडियोस में बताया कि हमारी भारतीय संस्कृति की विशेषता ये है कि हर व्रत के साथ एक कहानी जुड़ी हुई है, और जब तक हम उस व्रत के साथ जुड़ी हुई कहानी को सुनते नहीं हैं तब तक हमारा वो, वो व्रत जो है वो पूरा नहीं माना जाता। तो आज मैं आपको पुत्रदा एकादशी की कहानी सुनाती हूँ। बहुत पुराने समय की बात है। भद्रावती नाम का एक शहर था जहाँ के राजा का नाम था सुकेतुमान। उनकी पत्नी का नाम था शैव्या। राजा सुकेतुमान बहुत ही धर्मपरायण राजा थे और वो अपनी प्रजा का पुत्र की भांति पालन पोषण करते थे। उनके राज में धन, वैभव, ऐश्वर्य किसी चीज़ की कमी नहीं थी, पर सबसे बड़े दुख का कारण ये था कि उनको कोई संतान नहीं थी, उनको कोई पुत्र नहीं था। अब राजा रानी को दिन रात यही चिंता खाई जाती थी कि अगर वो निसंतान ही मर गए तो उनके पितरों का तर्पण कौन करेगा, उनका श्राद्ध कौन करेगा, उनके वंश को आगे कौन बढ़ाएगा, ये राजकाज कौन संभालेगा। इसी चिंता में राजा रानी दोनों घुले जा रहे थे। एक बार तो राजा सुकेतुमान ने अपने प्राण लेने की भी सोची, लेकिन फिर उन्हें लगा कि नहीं, अपने प्राण लेना तो सबसे ही निकृष्ट बात है, धर्मपरायण चीज़ नहीं है ये। तो उन्होंने वो विचार त्याग दिया, राजकाज करने लगे। समय और बीतता गया। जब और समय बीता, काफ़ी समय बीतने के बाद भी उनको संतान नहीं हुई, तो एक दिन राजा का मन बहुत उचाट हो गया। वो अपने घोड़े पे बैठे और निकल पड़े वन की ओर।
वन में पहुँचे तो वहाँ देखा उन्होंने कि तरह तरह के जीव जंतु थे, हिरन दिखे, हिरन अपने शावकों के साथ घूम रहा था, हाथी जो था वो भी अपने बच्चों के साथ घूम रहा था। उन्होंने देखा सारे जीव जंतु जो है वो अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ घूम रहे हैं और जीवन का आनंद ले रहे हैं। उनको बहुत दुख पहुँचा। उनको लगा मैंने क्या पाप किया है, मैंने तो हमेशा जो है प्रजा का पुत्र की भांति पालन किया, कभी धर्म के विरुद्ध कोई कार्य नहीं किया, तो मुझे ही ऐसे क्यों देखने को मिल रहा है, ये मेरे किस पाप का फल है। ऐसा करते करते दोपहर हो गई। राजा ने कुछ नहीं खाया था, उनको बहुत प्यास लगी तो उन्होंने सोचा कि एक जलाशय ढूंढा जाए। जलाशय ढूंढते ढूंढते वो जंगल के एक कोने में पहुँचे तो वहाँ देखा जलाशय के आसपास कुछ मुनि लोगों ने, ऋषि लोगों ने डेरा डाला हुआ है। चूँकि राजा धर्मपरायण थे, फ़ौरन पहुँच गए उन ऋषियों के पास, उनको प्रणाम किया और बैठे उनके पास। ऋषियों ने पूछा कि राजन कैसे हैं आप, कुछ बताइए। तो राजा ने अपनी समस्या बताई कि वो निसंतान है और वो निसंतान नहीं मरना चाहते हैं। ऋषियों ने उन्हें सलाह दी कि राजन, आप आज का दिन जो है वो बड़ा शुभ है और आप बहुत अच्छे दिन आए हैं, आज पुत्रदा एकादशी है। अगर आप इस व्रत का पालन करेंगे या जो कोई भी व्यक्ति इस व्रत को धारण करता है, इस व्रत को करता है, तो उसको अगर निसंतान है तो वो उसको संतान की, पुत्र की प्राप्ति होती है, और अगर संतान है और वो किसी कष्ट में है तो उसके सारे कष्टों का निवारण होता है। राजा ये जानकर बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने तुरंत निश्चय किया कि इस व्रत का पालन करेंगे और जैसा कि ऋषि मुनियों ने उन्हें बताया था, उन्होंने श्री हरि भगवान विष्णु की पूजा की। जो कुछ भी वहाँ था वो ईश्वर को अर्पित किया, उनको पीले पुष्प अर्पित किए, मंत्रों से उनकी उपासना की और वापस अपने राज्य की ओर लौट गए। कुछ ही समय बाद रानी शैव्या गर्भवती हुई और नौ महीने बाद उनको पुत्र की प्राप्ति हुई। उनका पुत्र उन्हीं की तरह धर्म परायण और प्रजा का पालक करने वाला निकला और बहुत ही यशस्वी और बहुत ही कीर्तिमान हुआ। तो इस तरह से ये पुत्रदा एकादशी की कथा है। अगर आपने व्रत किया है तो तो आप कथा सुनेंगे ही, अगर आपने व्रत नहीं भी किया है तो भी इस कथा को सुनिए और इसकी महिमा का लाभ उठाइए।